हेलो गाइस, मेरा नाम है मोहित कुमार और मेरे youtube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक टेलीकॉम सर्विस से रिलेटेड एक स्टॉक्स बताऊंगा। ये कंपनी टेलीकॉम से रिलेटेड जितने भी इक्विपमेंट हैं उनको ये बनाती है और जिसकी अभी प्राइस सेवेंटी थ्री रुपीज़ चल रही है। और इस कंपनी ने पाँच सौ परसेंट तक का रिटर्न दिया है वन ईयर्स में, पाँच सौ प्लस ही दिया है। तो पहले हम इसके फंडामेंटल्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो कंपनी है वो है हमारी HFCL लिमिटेड और इसका जो मेन बिजनेस है, तो मेन बिजनेस की बात करें तो ऑप्टिकल फाइबर है, ऑप्टिकल फाइबर केबल है, वाईफाई सिस्टम है, माइक्रोवेव है और रूटर्स हैं। ये इसका मेन बिजनेस है। और अगर हम इसके क्लाइंट की बात करें तो क्लाइंट भी इसके पास काफ़ी अच्छे हैं। ये जियो है, टाटा है, एयरटेल है, वोडाफोन है, नोकिया है, ऑरेंज है, बीएसएनएल है और गेल है ये, और सऊदी रेलवे भी है इसके पास, ये क्लाइंट हैं इसके। और अगर हम इसके जियो, अ, उसके सॉरी जियोग्राफिकल रेवेन्यू की बात की जाए तो ये तीस से ज़्यादा कंट्रियों में काम करती है। और तो एक तरह की ये इंटरनेशनल कंपनी है, काफ़ी बड़ी कंपनी है। और अगर इसके market cap की बात की जाए तो market cap नौ हज़ार चार सौ बारह करोड़ का है और स्टॉक का जो पीई है वो थर्टी पॉइंट फाइव है और लेकिन ये डिविडेंड नहीं देती है। Return of capital employed की बात की जाए तो नाइनटीन पॉइंट नाइन है और return of equity thirteen point five है। और डिवेट, डिवेट इस पर आठ सौ इकसठ करोड़ तक का डिवेट है। रिटर्न ओवर वन ईयर्स में चार सौ नवासी परसेंट का दिया है। और इस पर जो नेट प्रॉफिट एनुअल है वो दो सौ उनतालीस करोड़ है। फ्री कैश फ्लो भी इसके पास बहुत है, उन्नीस सौ सोलह करोड़ है। तो ये आराम से अपना डिवेट चुका सकती है। और ईपीएस भी काफ़ी अच्छा है, दो रुपये अड़तीस पैसे है। अगर हम इसके प्रोस की बात करें, प्रोस और कॉन्स की, तो जो कंपनी है, company is expected to good quarters में चल रही है और company is company medium sales growth twenty six percent last ten years में। और अगर हम इसके कॉन्स की बात करें तो कंपनी ने जो सेल्स है वो नाइन परसेंट डाउन हुआ है लास्ट फाइव इयर्स में। और जो प्रोमोटरों की होल्डिंग भी प्लस टू हुई है फोर्टी फोर परसेंट। और डिविडेंड भी इसने लो दिया है four point six two percent right last three years में। और जो डिबेटर्स डे हैं वो इम्प्रूव्ड हुए हैं, हाई हुए हैं 215 डेज़। तो अब हम इसके रिटर्न्स के बारे में बात कर लेते हैं। एल के रिटर्न्स के बारे में बात की जाए तो इसने जो वन मंथ में रिटर्न्स है वो सेवन परसेंट तक का दिया था, जो लो था सिक्सटी टू और हाई गया था नाइन्टी फाइव रुपीज़ तक। और वन ईयर्स की बात की जाए तो वन ईयर्स में इसने बहुत अच्छा रिटर्न्स दिया है, पाँच सौ सोलह परसेंट तक का रिटर्न दिया है। जो लो था ग्यारह रुपया तीस पैसा, हाई गया था पचानवे रुपये सत्तर पैसे तक। फाइव ईयर्स में तीन सौ परसेंट तक का इसने रिटर्न दिया है और मैक्सिमम में ये डाउन हुआ है। और एस आई पी की बात की जाए तो एस आई पी में भी काफ़ी अच्छा टू एट्टी एट परसेंट तक का रिटर्न दिया है। और ये जो कंपनी है, ये कंपनी स्मॉल कैप कंपनी है और इसमें हाई रिस्क है और स्मॉल कैप कंपनी है, हाई रिस्क है। इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट के बारे में बात की जाए, इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट तो इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से काफ़ी महंगा स्टॉक्स है। रिटर्न्स एफडी के वर्सेस अच्छे हैं, डिविडेंड नहीं देती है, मैंने आपको पहले ही बताया था। एंट्री पॉइंट भी इसका अच्छा है और ये अभी रेड फ्लैग में है। और अगर प्रो की बात की जाए तो डिफ़िकल्ट प्रोबेबिलिटी अगले एक साल तक नहीं है, लो है प्रोबेबिलिटी और क्वालिटी चेक काफ़ी अच्छा है इसका और ग्रोथ स्कोर बहुत अच्छा है इसका। तो ये स्टॉक्स काफ़ी अच्छा है जब ग्रोथ स्कोर बहुत अच्छा है। और अगर की मैट्रिक्स की बात की जाए तो जो डीपीएस है यानी कि डिविडेंड पर शेयर्स वो पंद्रह पैसे दे रही है और प्रोमोटरों की जो होल्डिंग है वो फोर्टी टू परसेंट है। अगर हम इसके फाइनेंशियल ट्रेड के बारे में बात करें तो जो 2018 में जो इसको प्रॉफिट हुआ था वो 170 करोड़ हुआ था। ये पूरी वैल्यू थाउजेंड करोड़ में है। और 2019 में जो इसको प्रॉफिट हुआ था वो 220 करोड़ का हुआ था। 2020 में जो हुआ था वो 230 करोड़ का हुआ था और 2021 में 240 करोड़ का हुआ था। यानी कि कंपनी हर साल प्रॉफिट में है और इसका ग्रोथ स्कोर भी काफ़ी अच्छा है, डीपीएस भी अच्छी दे रही है, ग्रोथ स्कोर अच्छा है, क्वालिटी चेक अच्छी है, डिफ़िकल्ट प्रोबेबिलिटी नहीं है कोई भी। और वन ईयर्स में इसने रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छे दिए हैं 516 परसेंट तक का। तो इस स्टॉक को आप कंसीडर कर सकते हैं। और ये स्टॉक्स मैं आपको फिर बता दे रहा हूँ, स्मॉल कैप स्टॉक्स है और इसमें हाई रिस्क रहता है, लेकिन ये स्मॉल कैप्स हाई और काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी देते हैं। जो स्टॉक छोटे होते हैं तो रिटर्न्स भी देते हैं, लेकिन उनमें रिस्क भी रहता है। तो ये था HFCL आज का हमारा स्टॉक्स। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Okay, thank you so much video देखने के लिए।